दोस्तों सैमसंग ने अपना budget phone Galaxy M01 को लॉन्च कर दिया है और आज हम कंपेयर करने वाले हैं इसको Moto G8 Power Lite के साथ में। साथ में दोनों में से बताने वाले हैं आपको कौन सा फ़ोन यहाँ पर लेना चाहिए। दोस्तों अगर आप एक बजट फ़ोन की तलाश कर रहे हो तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, साथ ही वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डिस्प्ले की। तो गैलेक्सी M01 में आपको 5.7 इंच का एच डी प्लस स्क्रीन यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है। दूसरी तरफ हम बात करें Moto G8 Power Lite की, तो उसमें भी आपको 6.5 इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है। दोस्तों डिस्प्ले के मामले में कोई भी यहाँ पर डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिलता है, डिस्प्ले दोनों का ही बिल्कुल सेम है। अब आइए बात करते हैं हम परफॉर्मेंस की। तो गैलेक्सी M01 में आपको यहाँ पर snapdragon 439 octa core processor दिया गया है, जो कि 12 एन एम टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। वहीं इस प्रोसेसर के एन टू स्कोर की बात करें हम तो दोस्तों इसको निन्यानवे हज़ार एक सौ तिरानवे पॉइंट्स मिले हैं और जो ये एन टू स्कोर होता है ये ओवरऑल परफॉर्मेंस को शो करता है। वहीं दूसरी तरफ हम Moto G8 Power Lite की बात करें तो उसमें आपको MediaTek Helio P35 processor देखने को मिलता है। ये भी एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और साथ ही ये भी 12 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। वहीं इसके एन टू स्कोर की बात करें तो इसको एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ तैंतीस पॉइंट्स मिले हैं, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छी बात है। और देखा जाए दोस्तों तो काफ़ी जो परफॉर्मेंस है काफ़ी बेटर हमें देखने को मिलने वाली है Moto G8 Power Lite में, और यहाँ पर जो स्कोर है वो काफ़ी ज़्यादा इससे है। वहीं इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि ये जो प्रोसेसर है MediaTek Helio P35 है, ये एक लेटेस्ट प्रोसेसर है और जो 439 है ये दो साल पुराना प्रोसेसर यहाँ पर सैमसंग ने हमको दिया है। दोस्तों ओवरऑल परफॉर्मेंस आपको जो मिलने वाली है वो Moto G8 Power Lite में काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी यहाँ पर। अब आइए बात करते हैं कैमरे की। तो गैलेक्सी M01 की बात करें तो उसमें आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें प्राइमरी कैमरा जो आपका है वो 13 मेगापिक्सल का दिया गया है और 2 मेगापिक्सल का इसमें डेप्थ सेंसर दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ हम बात करें मोटो G8 की, तो इसमें आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें 16 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा दिया गया है और जो सेकेंडरी कैमरा दिया गया है 2 मेगापिक्सल का है और जो तीसरा कैमरा है वो 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है, जिससे आप काफ़ी अच्छे माइक्रो शॉट ले पाओगे। दोस्तों कैमरे के मामले में भी Moto G8 Power Lite काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। यहाँ पर सबसे मेन बात अगर हम प्राइमरी कैमरे की बात करें तो M01 में आपको 13 मेगापिक्सल का दिया जा रहा है और इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का दिया जा रहा है। तो दोस्तों क्वालिटी जो है तो आपको G8 Power Lite में काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी और साथ ही यहाँ पर G8 में आप माइक्रो शॉट भी ले पाओगे। इसके अलावा फ्रंट कैमरे की बात करें तो आपको गैलेक्सी M01 में 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है और दूसरी तरफ मोटो G8 की बात करें तो इसमें आपको आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है, जो कि दोस्तों फ्रंट कैमरा भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर हमें देखने को मिलता है मोटो जी एट में। दोस्तों ओवरऑल कैमरे की परफॉर्मेंस की बात करें तो Moto G eight power lite में काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है। अब हम बात करते हैं बैटरी। तो गैलेक्सी M01 में आपको चार हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है और कोई भी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको नहीं मिलता है। इसके अलावा moto G8 power lite की बात करें तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी यहाँ पर आपको मिल जाती है, साथ ही यहाँ पर टेन what का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। तो दोस्तों बैटरी के मामले में भी काफ़ी अच्छी आपको जो है बैकअप यहाँ पर मिलने वाला है Moto G eight power lite में, और साथ ही यहाँ पर जो आपको फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट यहाँ पर टेन what का दिया गया है, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छी बात है यहाँ पर। इसके अलावा बात करते हैं ओएस की, जिस पर आप लोग ज़्यादा ध्यान देते हो, तो गैलेक्सी M01 में आपको आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉयड टेन देखने को मिलता है और Moto G8 power lite की बात करें तो उसमें आपको एंड्रॉयड नाइन पाई दिया हुआ है। हालांकि इसमें भी आपको आगे चल के यहाँ पर आपको अपडेट देखने को मिलेगा एंड्रॉयड टेन का, और हो सकता है काफ़ी जल्दी अपडेट आपको देखने को मिल जाए। इसके अलावा सिक्योरिटी फीचर की बात करें तो आपको गैलेक्सी M01 में फेस अनलॉक देखने को मिलता है और फिंगरप्रिंट सेंसर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। इसके अलावा मोटो जी एट में बात करें तो आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट रियर में आपको देखने को मिलता है। हालांकि दोस्तों फेस अनलॉक तो इतने अच्छे से कोई काम नहीं करने वाला यहाँ पर, जो कि ये जिस प्राइस रेंज में हमको यहाँ पर मिल रहा है वहीं दोस्तों फिंगरप्रिंट सेंसर जो है ये उससे ज़्यादा सिक्योर है। दोस्तों आप मुझे नीचे Comment बॉक्स में जरूर बताइएगा आप फेस अनलॉक को ज़्यादा पसंद करते हो या फिर फिंगरप्रिंट को, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों बात करते हैं इसके वेरिएंट और उसके प्राइस के बारे में। तो गैलेक्सी M01 में आपको केवल एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, तीन जी बी रैम और थर्टी टू जी बी स्टोरेज। इसकी जो यहाँ पर प्राइस है वो आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, यानी कि नौ हज़ार रुपये इसकी प्राइस में आपको ये गैलेक्सी M01 देखने को मिलता है। इसके अलावा Moto G8 power lite की बात करें तो इसमें भी आपको एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर फोर जी बी रैम और sixty four G B storage variant आपको मिलता है, जिसकी जो प्राइस है वो बिल्कुल सेम है इसी की तरह आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, यानी कि नौ हज़ार रुपये के प्राइस में आपको चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज आपको यहाँ पर मिल जाती है। तो दोस्तों फाइनली आते हैं अपने कंक्लूजन पे। मेरे ख्याल से दोस्तों आप लोग जान ही गए होंगे दोस्तों दोनों में क्या डिफरेंस हमें देखने को मिला है और कौन सा फ़ोन हमें लेना चाहिए। लेकिन अगर फिर भी नहीं मालूम है आपको फिर भी तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। दोस्तों अगर हम प्राइस की तरफ देखें तो आपको गैलेक्सी M01 में आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी कि नौ हज़ार रुपये की प्राइस में आपको तीन जी बी रैम और thirty two G B storage offer की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ हमें आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे सेम प्राइस पर हमें यहाँ पर फोर जी बी रैम और sixty four G B storage offer की जा रही है। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो यहाँ पर हमें रैम तो ज़्यादा मिलती है, साथ ही हमें स्टोरेज भी उसकी डबल मिल जाती है। तो इसके अलावा हम बात करें चाहे बैटरी की बात करें और फिर चाहे हम बात करें कैमरे की, फिर चाहे हम बात करें यहाँ पर परफॉर्मेंस की, दोस्तों कुल मिला के ओवरऑल सब कुछ हमें यहाँ पर Moto G8 power lite में काफ़ी अच्छा यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। तो मेरे ख्याल से आप दोस्तों आपके दिमाग में कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए कि हमें कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। दोस्तों फाइनली यहाँ पर जो विनर निकल के आता है हमारा Moto G8 Power Lite यहाँ पर विनर है। तो दोस्तों ये तो थे मेरे ओपिनियन, आप बताइए आपके दोनों फ़ोन्स के बारे में क्या सोचते हैं, आपको कौन सा फ़ोन ज़्यादा पसंद आया नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। साथ ही अगर आपका कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो। इसके अलावा दोस्तों वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसी ही मोर इंटरेस्टिंग वीडियो आपको देखने को मिलने वाली है इस चैनल पे। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।